कांग्रेस के नवनियुक्त प्रदेश प्रभारी दीपक बाबरिया ने कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं और पदाधिकारियों के साथ बैठक की। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं haryana के पूर्व मुख्यमंत्री एवं नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा। सर, 2 दिन जो है वो लगातार बैठकों का दौर रहा, क्या कुछ फीडबैक जो है वो दी गई और किस तरीके का अनुभव रहा आपका?
सभी वरिष्ठ नेताओं से उन्होंने अलग अलग भी बात करी है, सारे विधायकों से की और जो भी कार्यकर्ता मिलने आए उनसे भी बात की। और अब वो गए हैं यहाँ से अहमदाबाद, तो ठीक रहा, अच्छा रहा, क्योंकि ये भी सबसे उनकी पहचान भी हो गई, सबसे जो फीडबैक लेना था उन्होंने वो भी ले लिया और उन्होंने कहा हम संगठन जल्दी बनाने का काम करेंगे। काफ़ी कुछ एक्सरसाइज तो शक्ति सिंह जी कर गए थे, बाकी अब ये अपने हिसाब से जो भी चाहेंगे सब अपना फीडबैक ले रहे हैं, मजबूत संगठन बनेगा।
जी सर, एक मकसद में तो दीपक बाबरिया जो है वो कामयाब हो गए, कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं को एक साथ एक मंच पर तो वो ले आए, लेकिन जिस तरीके का घटनाक्रम रहा मीटिंग के अंदर का,
एक मंच पे क्यों नहीं, सदा ही रहते हैं एक मंच पे, कितनी बार, 20 बार आ चुके, पहली बार थोड़ा है। एक मंच ही है, कांग्रेस एक पार्टी है।
मीटिंग के अंदर का सर जो प्रोटोकॉल था,
ये तो तुम्हारी कहानियाँ गढ़ी गढ़ी जाती हैं, एक मंच पे आ गए नहीं आ गए,
लेकिन मीटिंग के अंदर का जो घटनाक्रम रहा उस पर क्या कहेंगे सर?
कुछ नहीं, घटनाक्रम कुछ नहीं हुआ।
जो नारेबाजी हुई सर,
नारेबाजी स्वाभाविक है, तो जिसकी आस्था होती है उसके नारे लगाते हैं, इसमें क्या बात हुई।
प्रभारी जी कहते हैं कि उनके खिलाफ जो है अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी और जो नेता हैं वो ये खास ख्याल रखें कि मीटिंग का जो प्रोटोकॉल है उसको अमल में जरूर लाएं।
नहीं, कोई ऐसे कोई अनुशासनहीनता का कार्य किसी ने नहीं किया कार्यकर्ता।
इसके अलावा सर, किस तरीके से देखते हैं तमाम वरिष्ठ नेताओं के समर्थकों द्वारा जो है वो भावी सीएम के नारे जो हैं वो लगाए जा रहे हैं, और जो जिस तरीके का बयान जो है वो दीपक बाबरिया ने दिया कि हाई कमान जो है वो सीएम के चेहरे पर जो है वो मोहर लगाएगी, किस तरीके से देखते हैं? बहुत से
तो होता ही है, पार्टी करती है। अभी तो चुनाव होंगे, विधायक चुने जाएंगे, विधायकों से पूछा जाता है और फिर नेतृत्व का फैसला किया जाता है।
एक अंतिम सवाल सर, कब तक जो है वो संगठन जो है वो बनकर तैयार हो जाएगा? शक्ति सिंह गोहिल का कार्यकाल जो है वो समाप्त हो गया, विवेक बंसल का कार्यकाल वो समाप्त हो गया, सभी ने कहा कि जल्द ही बनकर जो है वो संगठन तैयार हो जाएगा। अब दीपक बाबरिया भी यही कहते हुए नजर आ रहे हैं, कितना समय, आखिरकार डेडलाइन भी कोई तय की होगी?
जल्दी जल्दी होगा संगठन, जल्दी।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री एवं नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जिन्होंने कहा कि दीपक बाबरिया द्वारा जो है वो एक फीडबैक जो है वो सभी पदाधिकारियों और नेताओं से ली गई है और संगठन जो है वो जल्द ही बनकर तैयार हो जाएगा। चंडीगढ़ से कैमरा पर्सन विशाल गुलाटी के साथ रवि चंदेल, SuryaSamachar.